Hello everyone, welcome back to this channel and thank you so much for joining me. I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपकी जो फेस्टिवल की तैयारियां हैं वो ज़ोरों शोरों से चल रही होंगी। तो सबके घरों में फेस्टिवल की तैयारियां बहुत ही अच्छे से चल रही हैं और मैंने भी अपने घर को फुल क्लीन कर दिया है और फेस्टिवल के लिए उसे बिल्कुल रेडी कर दिया है। हर चीज़ों को थोड़ा-थोड़ा मैनेज करके सजा दिया है। तो आप भी मेरे साथ शेयर कीजिएगा कि आपने अपने घर की तैयारियां कैसे की हैं, किस हिसाब से की हैं और आपने कैसे अपने घर को सजाया था। तो ज़रूर मेरे साथ अपने जो एक्सपीरियंस है वो शेयर कीजिएगा और सजेस्ट कीजिएगा कि और कौन सी चीज़ें जो हमें फेस्टिवल के रिगार्डिंग हैं वो करनी चाहिए। तो आप भी आप बताइए कि आपने कैसे फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया है, तो मुझे ज़रूर शेयर कीजिएगा और मैं भी आपके साथ वीडियोस जो है फेस्टिवल की लाती रहूँगी। कुछ टाइम से जो वीडियो नहीं आ रही थी because of बहुत सारा काम था, तो उसे निपटाने में अकेले में फिर वीडियो बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इस वजह से फिर मैं नहीं बना पाई। तो अब मैं कोशिश करूँगी कि डेली आपके लिए जो व्लॉग है मेरे आते रहें और आप भी ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को आगे लास्ट तक देखिए और वीडियो के जो लास्ट स्क्रीन में वीडियोज़ होती हैं आप उसे भी देख सकते हो। ऊपर आई बटन में भी आपको जो वीडियोज़ मिलती है आप उसे ज़रूर चेकआउट किया कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और एंजॉय करिए व्लॉग को।
तो जैसे सबके घरों में फेस्टिवल की तैयारियां स्टार्ट हैं, तो मैंने भी अपने घर के कुछ कॉर्नर्स को डेकोरेट किया है कुछ DIY करके। जैसे कि मैंने इस fountain को इसी बार हमने परचेज़ किया था, तो इसके स्टैंड के लिए मैंने ये DIY थोड़ा सा बनाया है, तो उसके ऊपर ये बहुत ही अच्छे से आ गया है, तो बहुत ही सुंदर लगता है। आपके जो रूम है, लिविंग रूम है, उसको उसकी खूबसूरती को निखारने में ये काफ़ी इन्हेंस करता है। तो ऐसे ही छोटी-छोटी चीज़ों से आप अपने घर को सुंदर बना सकते हो। जब भी आपको ज़रूरी नहीं है कि आपको बड़ी ही चीज़ें अपने घर के लिए चाहिए, आप छोटी-छोटी चीज़ों को भी अच्छे से रख के अपने घर को जो है अच्छे से सुंदर बना सकते हो।
तो ये शाम की वीडियो है। जब भी मुझे टाइम मिलता है तो मैं इस बुक को रीड ज़रूर करती हूँ। Bhagwat geeta को मैंने कुछ दिनों से नहीं पढ़ा था क्योंकि काम घर पे थोड़ा सा सफाई और फेस्टिवल की तैयारियाँ थी, तो अब मैंने फिर से इसे पढ़ना थोड़ा सा स्टार्ट किया है।
तो आज मैंने गीता का सार पढ़ना स्टार्ट किया है। हमारे घर के बाहर शायद रामायण किसी ने रखवाई हुई है, तो उसी की वॉइस आ रही थी, तो इसलिए फिर मैंने जो ऐसे बोल के शूटिंग नहीं की, रिकॉर्ड नहीं किया और फिर मैंने बाद में जो वॉइस ओवर कर दिया है। तो मैंने सबसे पहले थोड़ी सी जो पढ़ा था तो स्टार्टिंग में सैन्य निरीक्षण था गीता का, जो कि बताया गया कि कुरुक्षेत्र के युद्ध के मैदान में उस टाइम पे क्या चल रहा था। तो जो धृतराष्ट्र थे वो पूछ रहे थे कि उनके बच्चे जो हैं, जो बेटे हैं, वो क्या कर रहे हैं या जो युद्ध के मैदान में क्या हो रहा है, और अर्जुन क्या फील करते हैं कि उनके जो फैमिली मेंबर्स के साथ, उनके फ्रेंड्स के साथ, मित्र के साथ वो युद्ध करेंगे, तो उसके बारे में ही जो सैन्य निरीक्षण में है पूरा डिटेल में बताया गया है। तो अब मैं फिर से गीता का जो सार है वो पढ़ूंगी स्टार्टिंग से, तो उसमें क्या चीज़ें थी, क्या मुझे समझ में आया, कितना समझ में आया, तो वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो आप भी जो है अगर पढ़ना चाहें तो इस बुक को परचेज़ कर सकते हो आप।
तो मैंने गीता का अध्याय एक पढ़ा है जिसमें सैन्य निरीक्षण बताया गया है कि स्टार्टिंग में जब युद्ध स्टार्ट हुआ था तो वहाँ पे क्या-क्या उन सब की प्रतिक्रिया थी। धृतराष्ट्र पूछते हैं क्योंकि उनको दिखाई नहीं देता है, तो वो अपने जो असिस्टेंट होते हैं या जो संजय के नाम से उनको इसमें बताया गया है, उससे पूछते हैं कि उनके बेटे जो हैं वो निरीक्षण करके बताओ कि वहाँ पे क्या हो रहा है युद्ध में। और इसमें बस सैन्य निरीक्षण में आपको यही बताया गया है कि वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हो रही थी। बस।
तो चलिए यहाँ पे डिनर की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही इजीली और क्विक जो है आलू गोभी की रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही इजी बन जाती है। तो इसके लिए सबसे पहले जो मैं करती हूँ वो मैं आपको बता देती हूँ कि जो गोभी होती है, गोभी को पहले आपको गर्म पानी में उबाल लेना है, तब बनाना है। तो मैं सबसे पहले सिर्फ गोभी को उबाल लेती हूँ, फिर बाद में इसकी सब्ज़ी बनाती हूँ। तो इसके लिए जो ऑयल है उसे गर्म कर लीजिए और जीरा, हरी मिर्च, नमक, अदरक वगैरह आप डाल सकते हो। प्याज मैं डालना अवॉइड करती हूँ क्योंकि उससे थोड़ा सा टेस्ट अलग आ जाता है। तो इसलिए मैं नॉर्मली अगर आप जितनी सिंपल बनाएंगे ना उतनी ही गोभी की सब्ज़ी जो है वो अच्छी बनेगी। तो यही हल्दी वगैरह को डाल के अच्छे से उसे मिक्स कर लीजिए और पका लीजिए जब तक आपका गोल्डन ब्राउन हो जाता है तड़का। और उसके होने के बाद जो हमने गोभी उबाली थी वो आप इसमें मिक्स कर दीजिए। गोभी को उबालने से काफ़ी अच्छा जो इसका फ्लेवर है वो सब्ज़ी में आ जाता है और बिल्कुल भी जो सब्ज़ी है वो बिल्कुल एकदम से गलती नहीं है। कुछ गोभी होती है वो गल जाती हैं, लेकिन अभी जो सीज़न में आ रही हैं वो इतनी जल्दी से गलेंगी नहीं। तो आप भी ऐसे कर सकते हो और आप बिना उबाले भी इसे बना सकते हो, तब भी बहुत अच्छी बनती है। और अगर सिंपल आपको बनानी है, आप बिगनर हो, तब आप इसे ऐसे ट्राई कर सकते हो। तो गोभी को आ, मैंने अच्छे से थोड़ा सा भून लिया है और उसके बाद फिर से इसमें मैंने आलू को मिक्स कर दिया है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए और थोड़ी देर ढक के पका लीजिए। बहुत ही जल्दी ये सब्ज़ी बन जाती है। अगर आपके घर में कोई फेस्टिवल जैसे आ रहे हैं या कोई गेस्ट आया है तो आपने और दो एक दो दाल या सब्ज़ी कुछ बनाई है तो आप इसे भी ज़रूर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये सिंपल और ईजिली है, बहुत ही ईजी ये बन जाती है और बहुत ही टेस्ट इसका जो है वो आता है। तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा।
और थोड़ी देर जब अच्छे से पक जाए तो उसके बाद आपको जो चाट मसाला है वो डाल देना है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। और जो मसाले आपको डालने हैं, गरम मसाला और जो भी आप डालना चाहें इसमें डाल सकते हो। और थोड़ा सा इसे चेक कर लीजिए कि गोभी अच्छी तरह से पक गई है। और जब ये अच्छी तरह से पक जाए थोड़ी देर इसे ढक के और पका लें। फिर ये जब रेडी हो जाती है और बहुत ही अच्छे से ये बन जाएगी तो आप इसमें धनिया पत्ते के साथ इसे सर्व कर सकते हो और किसी भी चीज़ के साथ, पराठे रोटी के साथ आप इसे खा सकते हो। बहुत ही सिंपल और इजीली रेसिपी है, आप इसे कभी भी बना सकते हो, किसी भी ओकेशन पे बना सकते हो या डेली वेयर में भी आप इसे बना सकते हो। और जो गरम मसाला है वो मैंने डाल दिया है और अच्छे से जो इसका फ्लेवर है उससे भी आ जाता है। आप इसमें चाहे तो जो मैगी मसाला होता है वो डाल सकते हो। अगर आपके घर में कोई ये सब्ज़ी खाना ऐसे पसंद नहीं करता है तो आप थोड़ा सा इसका फ्लेवर एनहेंस करने के लिए आप इसमें जो मैगी मसाला आता है वो भी डाल सकते हो। उसे, उसके डालने के बाद ये सब्ज़ी जो है और अच्छी और स्वादिष्ट बन जाती है। तो हमारा जो डिनर है वो बनके तैयार है। आप लोग भी आइए और खाइए, एंजॉय करें। Thank you for watching.